नमस्कार स्वाकत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप सिंधी में गुटनों पर ज़ादा वेट देने से ज़ादा चलने से दोडने से या कुदने आधी कारणों से गुटने में दर्ध हो सकता है ये रोग बहुत ही कस्टदाई और औसहनिया होता है इस रोग में वेक्ति ठीक से ना तो चल फिर पाता है और ना ही उठ वैट पाता है इस रोग से बचाओ पानी के लिए आपको खुब पानी पीना चाहिए भोजन चबा चबा कर खाना चाहिए और रोज सुबर सुरज की हलकी किरन हो तब कम से कम 30 मिनट तक का तहलना चाहिए या फिर कोई वयायाम करना चाहिए इस परक्रिया को करने से हड़ी मजबूत होती है और घुटनों के दर्द में भी आराम मिलता है अब मैं आपको घुटनों के दर्द को दूर करने का एक घरेलू और रामवर्ण इलाज बताती हूं घुटनों के दर्द को दूर करने के लिए जो जमान आपको चाहिए वो बहुत ही आसानी से आपके किचन में मिल जाएगा इसके लिए आपको जो पहली चीच चाहिए वो है एक छोटा चमच हल्दी जो की एक एंटिसेप्टिक वो एंटिबायोटिक का काम करती है। इसके लिए आपको एक छोटा चमच हल्दी लेना है, इसके बाद एक चमच शहत इसमें आपको एड करना है। अब इसमें आपको एक चौथा ही चम्मच चूना या फिर एक चुटकी चूना मिलाना है आप इसमें खाने वाला चूना ही इस्तमाल करें अब आप इन तीनों को अच्छी तरह मिक्स कर ले ये आपका पेस्ट बहुत ही गाढ़ा हो जाएगा जो एक लेप की तरह दिखने पेस्ट को आपको अपने घुटने पर हलके हलके हातों से करीब 10 मिनट ते के लिए मसाज करना है ये आपको रात को सोते वक्त करना है रात को सोते समय हलकी हलकी इस नुसके के थ्रू मालिश करनी है जब आप मसाज कर ले तो इस पर कोई सूती कपड़ा बांद कर सो जाए औ उसकी आपको लगातर साथ दिनों तक जरूर करना है। आप गुटनों का दर्द से खत्म हो जाएगा। यह बहुत ही कारगर घरेलून उसका है। अगर आपके घुटनों में दर्द रहता है तो आप इस नुश्क के कपर्योब करके आप अपने घुटनों का दर्द जड़ से खत्म कर सकते हैं इसके लावा भी आप काली मिर्च को पीस कर सरसों के तेल में डाल कर गर्म करें और फिर इस तेल से घुटनों की मालिश करें घुटनों के दर्द इसमें आराम महसूस होगा उमेद करते हैं दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तो हमारी वीडियो को लाइक करे शेयर करे और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले सबी वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके